सो हेलो गाइस, आज की वीडियो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। तो फ्रेंड, इस वीडियो में हम बात करेंगे पांच ऐसे अमेजिंग एप्लीकेशन की जो आपके डेली यूजेज में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाले हैं। तो फ्रेंड, जैसे कि आप अपने फ़ोन को कहीं भी रख देते हैं और आपके फ़ोन को कोई भी छेड़ाछाड़ी करते रहता है, जैसे कि किसी ने भी फ़ोन उठा लिया और फिर उसे लॉक खोलने की कोशिश करता है, तो फ्रेंड आपको मैं ऐसा एप्लीकेशन बताऊंगा जिससे कि आप अपनी प्राइवेसी को मेंटेन कर सकते हैं। तो फ्रेंड, इस एप्लीकेशन की मदद से यदि आपका फ़ोन कोई भी टच करता है या छीता है तो उसकी फ़ोटो ऑटोमेटिकली निकल जाएगी और आप पता कर सकेंगे कि आपका मोबाइल किसने छिया था। और फ्रेंड, ऐसी और एप्लीकेशन है जो आपको मैं वीडियो को आगे बताने वाला हूं। तो फ्रेंड, चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। मेरा नाम है एहसान और आप देख रहे हैं Tech To Ahsan चैनल। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो चलिए फ्रेंड, अब बात करते हैं फर्स्ट एप्लीकेशन की। जैसे कि मैंने बताया फ्रेंड आपको कि मैं आपको बहुत सारे हेल्पफुल एप्लीकेशन बताने वाला हूं। तो पहला एप्लीकेशन है हमारा gesture. तो फ्रेंड, इसे आप सिंपली play store में जाके डाउनलोड कर सकते हैं। फ्रेंड, gesture एक ऐसा एप्लीकेशन जिसकी मदद से आप मल्टीटास्किंग आराम से कर सकते हैं। तो फ्रेंड, इस एप्लीकेशन की मदद से आप जैसे ही इस एप्लीकेशन को ओपन करते हैं, इसका इंटरफेस ऐसा दिखता है और फ्रेंड इसे आप यूज़ करना भी आसान है। फ्रेंड, इसमें ऐसा है कि जैसे ही आप भी बनाएंगे तो आपका जो भी आप सेट करेंगे भी से या फिर भी से जो भी आता होगा विडमेट या फिर बाय बनाएंगे आप तो यूट्यूब खुल जाएगा, या फिर ऐसा आप कुछ भी सेट कर सकते हैं। gesture में आप एक क्लिक करेंगे और आपके सामने एक आ, विंडो ओपन हो जाएगी, gesture ओपन हो जाएगा और उसमें जैसे ही आप बाय बनाएंगे तो बाय से आप जो भी सेट करेंगे तो यूट्यूब खुल जाएगा, या फिर आप वीडियो बनाएंगे भी से तो वीडियो ओपन हो जाएगी, या फिर आप व्हाट्सअप के लिए डब्लू बनाएंगे तो डब्लू से आपका व्हाट्सअप ओपन हो जाएगा। तो फ्रेंड, ये gesture एप्लीकेशन बहुत मल्टीटास्किंग के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है।
ज़्यादा।
तो फ्रेंड, सेकंड एप्लीकेशन है एक्स कॉल।
अब
तो फ्रेंड, एक्स कॉल से आप अपने फ्रेंड या फिर दोस्तों या फिर किसी को भी रिलेटिव को आप फ्रेंड कर सकते हैं। तो फ्रेंड, इस एप्लीकेशन की मदद से आप कहीं से भी कॉल कर सकते हैं। आई आई मीन्स फ्रेंड की यदि आपका जो पर्सनल नंबर है आप उसे नहीं दिखाना चाहते हैं और किसी को कॉल करना चाहते हैं तो आप इस एप्लीकेशन की मदद से आराम से कर सकते हैं। तो फ्रेंड, इस एप्लीकेशन की मदद से आपका नंबर जो भी जाएगा सामने वाले को पता भी नहीं चलेगा, वो छः या सात डिजिट का होगा और वो भी बाहर की कंट्री से आपका फ़ोन जाने वाला है। तो फ्रेंड, आप उस सामने वाले पर्सन को पता भी नहीं चलेगा कि किस नंबर से आया है और ये किसका नंबर है। तो फ्रेंड, इसमें कुछ आपको टोकन खरीदने पड़ते हैं या फिर फ्री भी होता है, तो आप इसे इंस्टॉल करके देख सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड, अब बात कर लेते हैं थर्ड एप्लीकेशन की। फ्रेंड, थर्ड एप्लीकेशन है हमारा linker. तो फ्रेंड, आप बहुत सारी वीडियो देखते होंगे या फिर कहीं भी आपने कोई भी वीडियो देख लिया और वो आपको पसंद आ गई यूट्यूब में, व्हाट्सएप में या फिर कहीं भी कोई भी लिंक होती है, जैसा कि इसका नाम है linker. तो फ्रेंड, इस एप्लीकेशन की मदद से आप बहुत सारी लिंक को एक जगह पेस्ट कर सकते हैं और आराम से आप कभी भी किसी फ्रेंड को शेयर कर सकते हैं या फिर उसे बाद में यूज़ ले सकते हैं। फ्रेंड, क्या होता है यदि हम किसी भी लिंक को कॉपी कर लेते हैं और वो यदि हम धोखा से दूसरी और कुछ चीज़ को कॉपी करते हैं तो जो हमारी पहले कॉपी हुई है वो पेस्ट नहीं हो पाती है। हमारा कॉपी पेस्ट वाला सिस्टम एक ही वर्ड को मतलब एक ही बार पेस्ट करने की मदद देता है। तो फ्रेंड, इस एप्लीकेशन की मदद से आप बार बहुत सारे लिंक को ऐड कर सकते हैं और बाद में उस लिंक को अपने शेयर अपने फ्रेंडों को शेयर कर सकते हैं या फिर आप यूज़ में ले सकते हैं। तो ये एप्लीकेशन आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। तो फ्रेंड, वीडियो यहाँ तक देख लिया है तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को प्रेस कर लेना, जिससे कि हमारी आने वाली वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंच सके। फ्रेंड, फोर्थ एप्लीकेशन आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला होने वाला है। तो फ्रेंड, आप बस में ट्रैवलिंग करते हैं या ट्रेन में ट्रैवलिंग करते हैं तो फ्रेंड आपके दिमाग में आया ही होगा कि बस कितने किलोमीटर पर आवर चलती है या फिर इसकी स्पीड कितनी है या फिर ट्रेन की स्पीड कितनी है। तो फ्रेंड, इस एप्लीकेशन की मदद से आप आसानी से पता कर सकते हैं कि आप अभी कितनी स्पीड में रन कर रहे हैं, मतलब कि आपकी बस कितने किलोमीटर पर आवर चल रही है या फिर ट्रेन कितने किलोमीटर पर आवर चल रही है, या फ्रेंड आपके बाइक में जो speedometor है वो बंद हो गया है तो आप इसकी मदद से भी speedometor को काम में ले सकते हैं और आप पता कर सकते हैं कि आप कितनी स्पीड में अपनी बाइक को रन कर रहे हैं, राइड कर रहे हैं या फिर आप बस में चल रहे हैं तो ट्रैवलिंग कर रहे हैं। तो इस एप्लीकेशन की मदद से आप आराम से अपनी स्पीड को पता कर सकते हैं। तो फ्रेंड, अब बात कर लेते हैं लास्ट एप्लीकेशन का, जिसका नाम है wtmp। तो फ्रेंड, ऐसे आप सिंपली गूगल प्ले स्टोर में जाके डाउनलोड कर सकते हैं या फिर लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा सभी एप्लीकेशन की, तो आप वहां से भी जाके चेकआउट कर सकते हैं। तो फ्रेंड, इस एप्लीकेशन की मदद से आप यदि आपके फ़ोन आप कहीं भी रख देते हैं और आपका फ्रेंड या कोई भी आपके मोबाइल को टच करता है या फिर छीता है, उसे अनलॉक करने की कोशिश करता है, तो आपका स्मार्टफोन उस पर्सन की फ़ोटो कैप्चर कर लेगा, जिससे कि आप पता कर पाएंगे कि आपके मोबाइल को किसने छीया था करके, या फिर आप फ़ोटो देखकर भी पता कर सकते हैं कि आपके फ्रेंड ने या फिर किसने आपका मोबाइल को लॉक खोलने की, अनलॉक करने की कोशिश कर रहा था।
वाला है।
तो आई होप फ्रेंड कि ये एप्लीकेशन बहुत ज़्यादा आपके लिए हेल्पफुल रहेंगे और आपको वीडियो पसंद आई होगी।
तो फ्रेंड ये।
वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना। ऐसी वीडियो आपको मिलती रहेंगी, इसलिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye, thanks for watching.